तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। सो फाइनली आज का ये वीडियो काफ़ी इम्पॉर्टेंट और नॉलेजेबल होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में आप लोग को बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। एज ए स्टूडेंट आप लोग इस चैप्टर को और इस वीडियो को देखने की कोशिश मत कीजिएगा, आप एज अ पर्सन देखने की कोशिश कीजिएगा, क्योंकि बहुत सारे नॉलेज जो है ना इस चैप्टर में ठूस ठूस कर भरे हुए हैं, जो कि आप लोगों के लिए काफ़ी यूज़फुल है। ठीक है ना, आप लोगों के लिए जानना ज़रूरी है ये चीज़। चैप्टर का नाम है Global warming. टेंथ क्लास के उर्दू का चैप्टर नंबर सिक्स है, जिसका नाम क्या है, Global warming, और इसको उर्दू में कहा जाता है Aalmi hiddat या फिर Tamazat e arzi. Global warming इस नाम से हो सकता है कि आप लोग परिचित होंगे, यानी कि इस नाम को कभी सुने होंगे, जान Global warming किसे कहते हैं ये जानते होंगे। अगर नहीं जानते हैं तो पूर्ण रूप से आज के इस वीडियो में आप लोग को पता चल जाएगा कि आखिर Global warming है क्या, किसे कहते हैं Global warming और इससे क्या-क्या नुकसान है और इससे बचने के क्या-क्या उपाय हैं। देखिए, नाम में ये ग्लोबल यानी कि ग्लोब पृथ्वी, और वार्मिंग मतलब होना है, वार्मिंग का मतलब क्या होता है, गर्म होना, यानी कि Global warming पृथ्वी का गर्म होना, यानी कि पृथ्वी के टेम्परेचर में, टेम्परेचर को उर्दू में कहा जाता है दर्जा हरारत, ठीक है। तो पृथ्वी के यानी कि ज़मीन के दर्जा हरारत में लगातार बढ़ंती जो होती है ना, तो उसी बढ़ंती को यानी कि टेम्परेचर में बढ़ोतरी को ही क्या कहते हैं हम लोग, Global warming. वार्म का मतलब क्या होता है, गर्म होना, यानी कि पृथ्वी के तापमान में जो बढ़ंती होती है उसी को कहा जाता है Global warming, ठीक है। तो Global warming से क्या-क्या नुकसान हो रहे हैं और कितना डिग्री सेल्सियस जो है ना पृथ्वी का तापमान पिछले सौ बरस से बढ़ चुका है, ठीक है, और इससे क्या ख़तरनाक बीमारियां होंगी और इससे बचने का क्या उपाय है, ये हर एक चीज़ आप लोगों को पता चलेगा। इसी वजह से मैं आप सभी लोगों को कह रही हूँ कि एज ए स्टूडेंट आप लोगों के लिए वीडियोज़ तो ज़रूरी है ही, लेकिन एज अ पर्सन अगर आप को आप टेंथ क्लास के स्टूडेंट नहीं है लेकिन फिर भी आज के इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, ठीक है ना, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। और टेंथ क्लास वाले जितने भी स्टूडेंट हैं उनके लिए तो ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है ही है। कहाँ कहाँ से किस किस तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं ये मैं आप लोगों को बताते चलूँगी और आप लोगों को एकदम ध्यानपूर्वक हमारी बात को सुनना है, समझना है और स्टार्टिंग में ही आप लोगों को वीडियो को लाइक कर देना है, ठीक है। तो फटाफट स्टार्टिंग में वीडियो को लाइक कर दें और जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर दें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, हमारे वीडियोस को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लीजिएगा ताकि जब भी, भी वीडियो अपलोड हो तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। एक चीज़ अपने माइंड में फिट कर लीजिएगा कि आज का ये टेंथ क्लास के उर्दू का जो दरख्शा का किताब है, टेंथ क्लास के उर्दू के दरख्शा की किताब से चैप्टर नंबर सिक्स पूर्ण रूप से कंप्लीट हो जाने वाला है। पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर होगा, एक भी पॉइंट छूटेगा नहीं, मतलब पूर्ण रूप से आप लोग वीडियो के एंड तक पहुंचते पहुंचते इस चैप्टर के जादूगर बन जाएंगे। यानी कि इस चैप्टर से कहीं से भी किसी भी तरह से क्वेश्चन पूछेगा तो आप लोग छोड़ कर नहीं आएंगे, बल्कि हंड्रेड परसेंट करेक्ट बना कर आएंगे। तो चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और पूरा कॉन्सेप्ट को समझते हैं। चैप्टर नंबर सिक्स, जैसा कि मैं आप लोग को नाम बता दी, Aalmi hiddat या फिर Tamazat e arzi, मतलब Aalmi hiddat बोलिए फिर Tamazat e arzi बोलिए, इसी को इंग्लिश में क्या कहा जाता है, Global warming कहा जाता है। और ये जो है ना, ये चैप्टर एक मजमून है यानी कि निबंध है, ठीक है। कभी-कभी आप लोगों के एग्ज़ाम में Global warming पर मजमून लिखने के लिए भी पूछ देता है, ठीक है। तो ये आज के इस वीडियो को अगर आप लोग देख लेते हैं तो अगर मजमून भी लिखने के लिए बोलेगा, निबंध भी लिखने के लिए बोलेगा Global warming पर, तो आप लोग आसानी से लिख सकते हैं, क्योंकि Global warming के बारे में जितनी भी जानकारी रहेगी आप लोग आज के इस वीडियो में मिल जाने वाली है। और किसी भी टॉपिक के बारे में पूरी जानकारी लिख कर बयान कर देना ही क्या कहलाता है, मजमून कहलाता है, ठीक है ना। तो इस चैप्टर में Global warming यानी कि Aalmi hiddat के ऊपर मजमून लिखा गया है और उसी मजमून को आप लोगों को पढ़ना है। तो इस चैप्टर के स्टार्टिंग में बताया गया है कि जिस ज़मीन पर हम लोग रहते हैं वो एक सैयारा है यानी कि प्लानेट है, यानी कि जिस पृथ्वी पर हम लोग रहते हैं, पृथ्वी को उर्दू में कहा जाता है ज़मीन। देखिए इंग्लिश में अर्थ कहते हैं, हिंदी में पृथ्वी कहा जाता है और उर्दू में हम लोग ज़मीन कहते हैं। पृथ्वी को उर्दू में क्या कहते हैं, ज़मीन। तो जिस ज़मीन पर, जिस पृथ्वी पर हम लोग रहते हैं वो क्या है, वो एक सैयारा यानी कि प्लानेट है, जिसको हिंदी में कहा जाता है ग्रह। आप लोग ग्रह पढ़े होंगे ना, सिक्स सेवन क्लास में ही पढ़ा दिया जाता है बच्चों को कि प्लानेट यानी कि ग्रह किसे कहते हैं। सूर्य के चारों तरफ चक्कर लगाने वाले पिंड को कहा जाता है ग्रह यानी कि प्लानेट। तो पृथ्वी भी जो है ना हम लोगों का ज़मीन, ये भी सूर्य के चारों तरफ चक्कर लगाता है। तो ज़मीन यानी कि पृथ्वी एक सैयारा यानी कि ग्रह है, याद रखना है। और इस तरह सूर्य के बहुत सारे ग्रह हैं, टोटल कितने ग्रह हैं आप लोग को कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना है, ठीक है। और सभी ग्रहों में जिस पर जीवन संभव है यानी कि लाइफ पॉसिबल है, वो है अर्थ यानी कि पृथ्वी। पृथ्वी पर ही, पृथ्वी एकमात्र ऐसा प्लानट है जहाँ पर लाइफ पॉसिबल है, जीवन संभव है, क्योंकि यहाँ का क्लाइमेट, यहाँ का सब कुछ जानदारों, जीव जानदारों के लिए मुनासिब है यानी कि सूटेबल है। लेकिन अगर बात की जाए किसी दूसरे प्लानट की, यानी कि पृथ्वी को छोड़कर बाकी जितने भी प्लानट हैं, वहाँ पर कहीं बहुत ज़्यादा ठंडी ही पड़ती है, एक्सेस ठंडी, कहीं पर बहुत ज़्यादा गर्मी ही पड़ती है, कहीं आंधी तूफान ही आते रहते हैं, ठीक है। तो बाकी जितने भी प्लानट है पृथ्वी को छोड़कर, वहाँ पर वहाँ का क्लाइमेट, वहाँ का एनवायरनमेंट जो है ना जीव जानदारों के लिए मुनासिब नहीं है, सूटेबल नहीं है। लेकिन अगर बात की जाए पृथ्वी की, तो पृथ्वी पर जी हाँ, यहाँ पर लाइफ पॉसिबल है, जीवन संभव है, क्योंकि यहाँ का क्लाइमेट, यहाँ का सब कुछ जो है ना जीव जानदारों के लिए मुनासिब है यानी कि सूटेबल है। लेकिन पिछले कुछ सालों से ज़मीन यानी कि पृथ्वी का टेम्परेचर लगातार बढ़ रहा है। और अभी मैं आप लोगों को बताई कि पृथ्वी के तापमान यानी कि टेम्परेचर में जब बढ़ंती होती है तो उसी को क्या कहते हैं हम लोग, Global warming यानी कि Aalmi hiddat कहते हैं उर्दू में, या फिर Tamazat e arzi कहा जाता है। यानी कि पिछले कुछ सालों से जो पृथ्वी के तापमान में, दर्जा हरारत में जो बढ़ंती हो रही है वो क्या है, समझिए कि एक तरह से Global warming में बढ़ंती हो रही है। इसी को तो क्या कहते हैं, Global warming कहते हैं, यानी कि Global warming बढ़ रहा है। और आज Global warming जो है ना एक संगीन आलमी मसला और चैलेंज बन चुका है कि कैसे कम किया जाए Global warming को, ठीक है। पिछले दस सालों से दुनिया के जो बड़े-बड़े साइंटिस्ट हैं वो इस मसले पर फ़िक्रमंद है।
जर्मनी, यूएसओ, अमेरिका, यूएनओ, मतलब अलग अलग मुल्क जो है ना, मुल्क के साइंटिस्ट इस Global warming से बचने का रास्ता निकालने की कोशिश कर रहे हैं, इस पर फ़िक्रमंद हैं, अपने ख़यालात को तबादला कर रहे हैं, ठीक है ना। अलग अलग कदम उठाए जा रहे हैं Global warming से बचने के लिए और Global warming को कम करने के लिए, ठीक है। तो आज ये Global warming जो है ना संगीन आलमी मसला बन चुका है, यानी कि सीरियस मसला बन चुका है पूरे वर्ल्ड के लिए, ठीक है। और एक चैलेंज बन चुका है कि किस तरीके से Global warming को कम किया जाए। तो यहाँ पर आप लोगों के एग्ज़ाम में क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव में पूछा जाता है कि Aalmi hiddat कैसा मसला है, ऑप्शन में दिया रहेगा संगीन। तो जिस भी ऑप्शन में संगीन दिखाई दे उसको धीरे से टिक कर देना है, यानी कि Aalmi hiddat Global warming जो है ना ये एक सीरियस मसला बन चुका है, ये एक संगीन मसला है। लेकिन यहाँ पर बात ये आती है कि आखिर Global warming यानी कि Aalmi hiddat इतना संगीन मसला क्यों बन चुका है, मतलब ये इतना सीरियस मसला क्यों है, क्यों बड़े बड़े साइंटिस्ट जो है ना इस Global warming जैसे संगीन मसले पर फिक्रमंद है, आखिर इसके क्या नुकसान हैं। तो अब हम लोग नुकसान को समझते हैं कि अगर Global warming बढ़ता है और इसी तरीके से पृथ्वी का तापमान यानी कि दर्जा हरारत बढ़ता रहा, Global warming बढ़ता रहा, तो इससे क्या क्या हो सकता है। सबसे पहली बात, Global warming बढ़ना यानी कि टेम्परेचर की बढ़ंती, पृथ्वी के तापमान में बढ़ंती, और जब पृथ्वी के टेम्परेचर में बढ़ंती होगी तो बड़े बड़े जो बर्फ़ के तोंदे होंगे यानी कि ग्लेशियर पिघलेगा, बड़े बड़े बर्फ़ के तोंदे पिघलेंगे और जिससे समुद्र का, समुद्र के पानी का जो सतह है लेवल वो बढ़ेगा। और आप लोग जानते हैं जब समुद्र के पानी का स्तर बढ़ेगा तो वैसे मुल्क जो समुद्र के किनारे आबाद हैं उनके डूबने का खतरा है। हमारा पड़ोसी देश बांग्लादेशी हो गया, मालदीव ही हो गया, ठीक है। तो ये जितने भी द्वीप है, जितने भी मुल्क है जो समुद्र के किनारे बसे हुए हैं, आबाद हैं, उनके डूबने की खतरा है। तो पहला नुकसान तो ये हो गया। उसके बाद से Global warming बढ़ने की वजह से आब व हवा में तब्दीली आती है, यानी कि क्लाइमेट में चेंजेस आते हैं। जैसे ही Global warming बढ़ेगा यानी कि पृथ्वी का टेम्परेचर बढ़ेगा तो ऑब्वियसली बात है कि क्लाइमेट में परिवर्तन आएगा ही, ठीक है। तो आब हवा में तब्दीली आती है Global warming की वजह से। बिन मौसम बरसात का होना, जहाँ पर गर्मी नहीं पड़ती थी वहाँ पर अब गर्मी भी पड़ने लगी है, जहाँ पर गर्मी पड़ना चाहिए वहाँ पर ठंडी, जहाँ पर ठंडी लगनी चाहिए वहाँ पर गर्मी लगना, तो ये सब होता है Global warming की वजह से। यहाँ तक कि बैक्टीरिया, जर्म्स, वायरस जो पनपते हैं ना वो Global warming बढ़ने के कारण ही पनपते हैं, मतलब एक कारण Global warming की बढ़ंती भी है, ठीक है। तो Global warming बढ़ने की वजह से तरह तरह के खतरनाक बैक्टीरिया, जर्म्स, वायरस पनपते हैं और जिसका लाइव प्रैक्टिकल डेमो आप लोग ऑलरेडी देख चुके हैं। पेंडेमिक सिचुएशन जब चल रहा था, कोरोना वायरस लाइव डेमो आप लोग देखें, ठीक है ना, कितना तहलका मचाया था। तो ये सब जितने भी बैक्टीरिया जर्म्स खतरनाक खतरनाक पनपते हैं वो Global warming बढ़ने की वजह से। और इस तरह बहुत सारे नुकसान हैं Global warming के जिसका हम लोग अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते हैं। तो इसी वजह से दुनिया के जो बड़े बड़े साइंटिस्ट हैं वो फ़िक्रमंद है Global warming को कैसे कम किया जाए, ठीक है। अब चलिए समझते हैं कि आखिर ये जो Global warming है ये बढ़ता कैसे है, तो वजह इसके पीछे का आखिर वजह क्या है। तो कारण है ग्रीन हाउस गैस।
ग्रीन हाउस गैस किसे कहते हैं? तो carbon dioxide gas, methane gas, NO2 gas और O3 gas. मतलब आप यूँ कह सकते हैं कि ये सभी गैस को क्या कहा जाता है? ग्रीन हाउस गैस कहा जाता है। और यही ग्रीन हाउस गैस जो होते हैं ना, Global warming को बढ़ाते हैं। अब आप लोग कहेंगे कि ये गैस किस तरह से Global warming को बढ़ा देंगे, पृथ्वी के टेम्परेचर को कैसे बढ़ा देंगे? तो देखिए, सबसे ज़्यादा जो निकलता है ना, मतलब आप यूँ कह सकते हैं कि ह्यूमन एक्टिविटी, मतलब ये ग्रीन हाउस बढ़ने का जो कारण है वो हम सभी इंसान ही हैं। हम सभी इंसान जो है ना कुछ ऐसी ऐसी एक्टिविटी, गतिविधियाँ करते हैं जिसकी वजह से green house green house gas जो है ना ये बढ़ता है, और जिसको साइंस की ज़ुबान में effect of green house gas कहा जाता है, ठीक है, यानी कि ग्रीन हाउस गैस के असरात। अब देखिए बढ़ता है, जब ग्रीन हाउस गैस बढ़ेगा, मतलब जैसे कि हम लोग ज़्यादा कूड़ा करकट जो होता है ना, जितना भी वेस्ट मटेरियल है, बड़े बड़े जो फैक्ट्री है इस मुल्क में, बहुत सारे मुल्क हैं, तो अलग अलग मुल्क के जो अलग अलग मुल्क में अपना अपना फैक्ट्री है, बहुत सारे फैक्ट्री है इस दुनिया में, उससे जो वेस्ट मटेरियल निकलता है, ठीक है, वो नदी तालाबों में फेंक दिए जाते हैं। मृदा प्रदूषण, पॉल्यूशन, आप यूँ कह सकते पॉल्यूशन होगा तो तरह तरह के गैस निकलेंगे, ठीक है, मृदा प्रदूषण, जल प्रदूषण, वायु प्रदूषण, ये सब प्रदूषण की वजह से ही आप यूँ कह सकते हैं कि एक तरह से ग्रीन हाउस गैस बढ़ते हैं। और उसके बाद से कुछ इंसान के भी ऐसी गतिविधियाँ होती हैं जिसकी वजह से, जैसे कि पॉलीथीन का जलाना, ठीक है, तरह तरह की गतिविधियाँ जिससे ग्रीन हाउस गैस बढ़ता है, यानी कि carbon dioxide gas, C H four, C H four ये जो मीथेन गैस है ना, ये धान के खेत और गाय भैंस के गोबरों से सबसे ज़्यादा निकलता है, ठीक है। तो सी एच फोर और यहाँ तक कि सी एच फोर गैस को ही, यानी कि मीथेन गैस को ही ग्रीन हाउस गैस कहा जाता है। मतलब इन सभी गैसों में जो सबसे मेन है, जिससे सबसे ज़्यादा ग्रीन हाउस गैस बढ़ता है, वो है सी एच फोर यानी कि मीथेन गैस, ठीक है ना। तो पिछले सालों, पिछले कुछ सालों से यानी कि सौ बरस में सबसे ज़्यादा बढ़ंती हुई है वो मीथेन गैस की ही हुई है, यानी कि हम इंसानों की एक्टिविटी की वजह से जिस गैस की सबसे ज़्यादा बढ़ंती हुई है वो है मीथेन गैस। और मीथेन गैस को ही क्या कहते हैं हम लोग, ग्रीन हाउस गैस कहते हैं। तो ये सी एच फोर यानी कि मीथेन गैस की कितनी परसेंट की बढ़ंती हुई है, तो एक सौ उनचास प्रतिशत की बढ़ंती हुई है, याद रखिएगा। और अगर बात की करें, अगर बात करें कार्बन डाइऑक्साइड यानी कि सी ओ टू गैस की, तो इसमें बढ़ंती हुई है इकतीस प्रतिशत की, यानी कि थर्टी वन परसेंट की बढ़ंती हुई है पिछले सौ बरस में, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन पूछ देता है कि मीथेन गैस में कितने प्रतिशत की बढ़ंती हुई है, कितने फीसदी की बढ़ंती हुई है, तो एक सौ उनचास प्रतिशत, और कार्बन डाइऑक्साइड में इकतीस प्रतिशत, ठीक है ना। तो अब देखिए यहाँ पर समझते हैं कि ये आखिर green house gas global warming को कैसे बढ़ाते हैं। हम इंसान की वजह से, हम सभी इंसान जो है ना कुछ ऐसी एक्टिविटी कर रहे हैं, गतिविधियाँ कर रहे हैं जिसकी वजह से हम लोग ग्रीन हाउस गैस को बढ़ा दे रहे हैं। अब ये ग्रीन हाउस गैस क्या करता है, Global warming को बढ़ाता है, ठीक है। कैसे बढ़ाता है, तो देखिए आप लोग जानते हैं सूर्य से रोशनी, प्रकाश वो पृथ्वी तक पहुंचती है। सुबह होता है, धूप निकलता है, उसके बाद से सूर्य की रोशनी यानी कि प्रकाश पृथ्वी तक पहुंचती है, पृथ्वी तक आता है। और आप लोग जानते हैं, साइंस में पढ़े होंगे, प्रकाश एक प्रकार की ऊर्जा है, यानी कि प्रकाश के साथ साथ हीट भी पृथ्वी तक पहुंचती है। और दिन भर जब धूप रहता है तो दिन भर पृथ्वी का तापमान बढ़ जाता है धूप रहने की वजह से, ठीक है। उसके बाद से जब रात होती है तो वही हीट जो है ना, पृथ्वी जो है ना, उस हीट को डिक्रीज़ करता है, यानी कि हीट को निकालता है, यानी कि हीट का भी रिफ्लेक्शन होता है, ठीक है। जितना प्रकाश आया रहता है फिर वापस रिफ्लेक्ट कर जाता है, मतलब हीट रिफ्लेक्ट कर जाता है। लेकिन जब पृथ्वी के इन्वायरमेंट में ग्रीन हाउस गैस रहता है ना, क्योंकि ग्रीन हाउस गैस की बढ़ंती हो गई है, तो ग्रीस, ग्रीन हाउस गैस बढ़ने की वजह से यही ग्रीन हाउस गैस क्या करते हैं, जो पृथ्वी अपने से हीट निकालती है उसी हीट को ये मतलब पृथ्वी से टकरा कर वापस नहीं जाने देते हैं, बल्कि ये ग्रीन हाउस गैस जो होते हैं उस हीट यानी कि उष्मा को अवशोषित कर लेते हैं, जाने ही नहीं देते हैं पृथ्वी से बाहर, ठीक है। और इसी वजह से पृथ्वी जो है ना गर्म होने लगती है। तो यही कारण है जिसको वजह से जब पृथ्वी गर्म होगी तो उसी को क्या कहते हैं, Global warming. यही कारण है जिसकी वजह से Global warming बढ़ता है। तो I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि ग्रीन हाउस गैस की वजह से किस तरह से Global warming बढ़ता है। मतलब पृथ्वी से जो उष्माई रहती है उसको जाना भी तो ज़रूरी है। तो यही जो ग्रीन हाउस गैस होते हैं वो पृथ्वी से जो उष्मा है उसको जाने नहीं देते, उसको अवशोषित कर लेते हैं, ठीक है, ऑब्जर्व कर लेते हैं, जिसको वजह से पृथ्वी गर्म हो जाती है और Global warming बढ़ जाता है। यही वजह है, ठीक है। और यहाँ तक कि याद रखिएगा, पिछले सौ बरस में दर्जा हरारत का जो इजाफा हुआ है वो ज़ीरो पॉइंट सात पाँच डिग्री सेल्सियस का इजाफा हुआ है। याद रखना है, पिछले सौ बरस में यानी कि सौ साल में जो पृथ्वी के टेम्परेचर में इजाफा यानी कि बढ़ंती हुई है वो ज़ीरो पॉइंट सात पाँच डिग्री सेल्सियस की बढ़ंती हो गई है। और अगर यही हाल रहा ना तो आने वाले की मतलब आने वाले कुछ सालों में जो है ना एक से छः डिग्री सेल्सियस के बीच पृथ्वी का तापमान जो है ना बढ़ जाएगा, और जिस जो हमारे लिए बहुत ज़्यादा ख़तरनाक और तशवीशनाक बात है, ऐसा नहीं होना चाहिए। ज़ीरो पॉइंट सात पाँच सात पाँच डिग्री सेल्सियस भी बहुत ज़्यादा होता है। और यही मतलब अगर हम सभी इंसान अपनी एक्टिविटी में परिवर्तन नहीं लाए, Global warming को कम करने के लिए नियम कानून को नहीं फॉलो किए, तो फिर बहुत बड़ा अंजाम देखने को मिलेगा, ठीक है। अमेरिका, फ्रांस, जर्मनी, चीन, जापान, इंग्लैंड, कोरिया, रूस, अब क्या करना होगा, ये जितने भी मुल्क हैं ना जो बड़े बड़े तरक्की याफ्ता देश हैं यानी कि विकसित देश हैं, ठीक है, जिसमें बड़ी बड़ी फैक्ट्रियाँ लगी हुई हैं, इनको क्या करना होगा, ग्रीन हाउस गैस की मकदार को कम करना होगा। यानी कि ग्रीन हाउस गैस जो निकलती है उसकी मात्रा में कमी लानी होगी। ये जो बड़े बड़े देश हैं, अमेरिका, फ्रांस, जर्मनी, चीन, जापान, इंग्लैंड, कोरिया, रूस वगैरह वगैरह, तो बड़े बड़े जो तरक्की याफ्ता देश हैं, इनके इनको क्या करना होगा, ग्रीन हाउस गैस की मकदार को कम करना होगा, ठीक है। अब यही है बचने का उपाय। मतलब क्या हो सकता है Global warming से बचने का उपाय, क्या हो सकता है, पोल्यूशन को जितना ज़्यादा हो सके कम करो, ठीक है। और ग्रीन हाउस गैस जिस जिन जिन चीज़ों से निकलती है उसका कम यूज़ करो, जैसे कि पॉलीथीन वगैरह हो गया, मतलब जिससे पोल्यूशन कम हो और जिससे ग्रीन हाउस गैस कम निकले, वो एक्टिविटी हम लोग को करनी है, वो गतिविधियाँ करनी है, ठीक है। 2007 ईस्वी में क्योटो में कॉन्फ्रेंस हुआ था और इसमें एक दस्तावेज़ तैयार किया गया था। अलग अलग मुल्क यानी कि अलग अलग देश जो है ना आकर उस दस्तावेज़ पर साइन यानी कि सिग्नेचर किए थे। इस बात को मतलब आप यूँ कह सकते हैं शपथ ग्रहण किए थे, ठीक है, कि Global warming को कम करने के लिए जो भी कदम है हम उठाएंगे, जो भी हमारे तरफ से हो सकता है वो कदम हम उठाएंगे और नियम और कानून को फॉलो करेंगे, ठीक है। तो ये सात, ये 2007 ईस्वी में क्योटो में कॉन्फ्रेंस हुआ था। उसके बाद से अमेरिका के साबिक नायब सदर, याद रखिएगा, यानी कि पूर्व उपाध्यक्ष जिनका नाम था एलगोरे, ये तो पूरे अमेरिका पूरे मुल्क में घूम घूम कर लंबा लंबा तकरीरें दिए थे, यानी कि Global warming को कम करने के उपाय बताए थे, तरीके बताए थे कि कैसे कम किया जा सकता है और लोगों को ये सारी बात बताए थे। यहाँ तक इन्होंने एक किताब भी लिखा था Global warming के ऊपर कैसे कम किया जाए, कैसे बचा जाए, वो किताब भी इन्होंने तकसीम की थी, यानी कि बांटी थी लोगों के बीच, ठीक है। तो अमेरिका के साबिक नायब सदर का क्या नाम है? एलगोरे, याद रखना है। ये पूरे मुल्क में घूम घूम कर तकरीरें दे दिए और अपनी किताब को भी ये तकसीम किए थे, ठीक है, बांटे थे। अब देखिए 27 दिसंबर से लेकर 31 दिसंबर तक यानी कि लगभग 5 दिनों तक बाल विज्ञान कांग्रेस ये जो कॉन्फ्रेंस है ये चला था। कहाँ? तो नागालैंड के शहर दीमापुर में। यहाँ से बड़ा ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है, क्वेश्चन पूछा जाता है कि बाल विज्ञान कांग्रेस नागालैंड के किस शहर में मुनाकद हुआ? तो याद रखना है नागालैंड के शहर दीमापुर में। यहाँ से दो तीन तरह से क्वेश्चन पूछ सकता है। ये भी पूछ सकता है कि जो बाल विज्ञान कांग्रेस ये जो कॉन्फ्रेंस हुआ था ये कितने दिनों तक हुआ था? तो 5 दिनों तक हुआ था। या फिर ये कहाँ पर हुआ था? तो शहर दीमापुर ना देकर नागालैंड दे दे, इस तरह से भी हो सकता है। और सत्ताईस दिसंबर इकतीस, सत्ताईस दिसंबर से लेकर 31 दिसंबर तक, सन मैं नहीं लिखी हूँ, 2008, 27 दिसंबर से 31 दिसंबर 2008, 2008 में ये कॉन्फ्रेंस हुआ था, याद रखना है, मैं सन लिखना भूल गई, कोई दिक्कत नहीं है। 2008 में ये कॉन्फ्रेंस हुआ था, ठीक है। और ये जो 5 दिनों का कॉन्फ्रेंस था, इस, इस कॉन्फ्रेंस के जो चीफ गेस्ट थे, चीफ गेस्ट के तौर पर जो बुलाए गए थे वो थे साबिक नायब सदर हिंद और आलमगीर शोहरत याफ्ता साइंसदान जिनका नाम था जनाब A P J Abdul Kalam. जी हाँ, साबिक नायब सदर हिंद यानी कि भारत के पूर्व भूतपूर्व राष्ट्रपति, आप यूँ कह सकते हैं कि ठीक है, राष्ट्रपति थे कौन? A P J Abdul Kalam Azad. और यहाँ तक कि आलमगीर शोहरत याफ्ता साइंसदान, आप लोग तो समझ ही गए होंगे, साइंसदान यानी कि साइंटिस्ट। जी हाँ, तो ये यहाँ तक कि भारत के राष्ट्रपति भी बन चुके थे और ये एक साइंटिस्ट भी थे, ठीक है, साइंसदान जिनका क्या नाम था? A P J Abdul Kalam Azad. मुझे तो बताने की ज़रूरत ही नहीं है A P J Abdul Kalam Azad के बारे में। आप लोग ज़रा ए पी जे इसका फुल फॉर्म कमेंट बॉक्स में लिखकर बता दीजिएगा कि ए पी जे का फुल फॉर्म क्या होता है, A P J Abdul Kalam Azad, ठीक है। तो चीफ गेस्ट के तौर पर इस कॉन्फ्रेंस में बुलाए गए थे, ठीक है। और याद रखना है ये जो कॉन्फ्रेंस हुआ था इसके दो ही मौज़ूआत थे, यानी कि दो ही टॉपिक पर ये कॉन्फ्रेंस हुआ था। इस कॉन्फ्रेंस के दो ही मौजू थे, ठीक है।
पहला का नाम था पॉल्यूशन और दूसरा का नाम था Global warming. यानी कि पॉल्यूशन और Global warming यही मुद्दा था जिसकी वजह से ये कॉन्फ्रेंस रखा गया था, ठीक है। तो पॉल्यूशन किस भी तरह से कम करना है, Global warming कम करना है। पॉल्यूशन कम किया जाएगा तो ऑब्वियसली बात है Global warming कम ही होगा, ठीक है। तो पॉल्यूशन और Global warming को कम करने के लिए मतलब इसके क्या तरीके हो सकते हैं, क्या बचाव हो सकता है, पॉल्यूशन और Global warming को लेकर ही ये कॉन्फ्रेंस हुआ था पाँच दिनों का, ठीक है। और इस कॉन्फ्रेंस में बत्तीस सूबों से पाँच सौ छप्पन तलबा और तलबात और एक हज़ार एक सौ पैंसठ असातिज़ा शामिल हुए थे। यानी कि बत्तीस सूबे, बत्तीस प्रांत, बत्तीस अलग अलग प्रांतों से पाँच सौ छप्पन पाँच सौ छप्पन छात्र छात्रा और एक हज़ार एक सौ पैंसठ टीचर जो है ना इस कॉन्फ्रेंस में शामिल हुए थे। और इस कॉन्फ्रेंस में जनाब A P J Abdul Kalam, A P J Abdul Kalam जो है ना, इन्होंने एक जादुई मंत्र बताया था पॉल्यूशन और Global warming से बचने का। और वो जादुई मंत्र क्या था सुनिए। दस से सत्रह साल की उम्र वाले बीस लाख बच्चे अगर पाँच पाँच पेड़ लगा दें तो हमारा ज़्यादातर मसाइल हल हो जाएंगे, ठीक है। यानी कि यहाँ पर जनाब ए पी जे अब्दुल कलाम छात्र और छात्राओं जितने भी लोग शामिल हुए थे उन सभी को एक ही जादुई मंत्र बताया। और वो जादुई मंत्र क्या था कि दस से सत्रह साल की उम्र वाले जितने भी बच्चे हैं, मतलब दस से सत्रह साल की उम्र वाले कम से कम बीस लाख बच्चे, कितने लाख बच्चे, तो बीस लाख बच्चे अगर पाँच पाँच पेड़ लगा दें तो हमारा जो ये मसला है ना ये हल हो सकता है, पॉल्यूशन और Global warming पर काबू पाया जा सकता है, ठीक है। तो ये जादुई मंत्र बताए थे ए पी जे अब्दुल कलाम आज़ाद। और फाइनली यहाँ पर ये चैप्टर कंप्लीट होता है। I hope आप लोग को ये चैप्टर समझ में आ गया होगा। अगर समझ में आया है तो कमेंट बॉक्स में लिख कर बताएं कि हाँ हमें समझ में आ गया है। वीडियो को अभी तक आप लोगों ने लाइक नहीं किया है तो फिर देर किस बात की, फटाफट वीडियो को लाइक करें और जितना ज़्यादा हो सके शेयर करना है आप लोगों को। अगर आप लोग चैनल पर नए नए आए हुए हैं, हमारी वीडियोस को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लीजिएगा ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे, ठीक है। तो अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। तो चलिए फिर आज के इस वीडियो को हम लोग यहीं पर एंड करते हैं। इसी के साथ मैं आप सभी लोगों से विदा लेती हूँ। बाय बाय, टेक केयर। फिर मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।